Hello guys, welcome to my channel. My name is Ruchi Pundora. So इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Class 10th की maths की NCERT. तो हम पढ़ते आ रहे थे चैप्टर नंबर 15 जिसका नाम है Probability. तो हम एक्सरसाइज 15.1 करते आ रहे थे और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 19 को। अगर आपको पहले के क्वेश्चंस देखने हैं तो मैंने एक Playlist बना रखी है, वहाँ आपको सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे और उस Playlist का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं, बढ़ते एक्सरसाइज 15.1 के 19 क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 19 क्या कहता है? A child has a die whose six faces show the letters as given below. तो देखो इस लाइन का क्या मतलब है। तो हमें बोला गया है एक बच्चे के पास एक डाई है और उसके सिक्स फेसेस ऐसे हैं। उनमें क्या लिखा हुआ है? एक में लिखा हुआ है ए, एक में लिखा हुआ है बी, एक में लिखा हुआ है सी, एक में लिखा हुआ है डी, एक में लिखा हुआ है ई, एक में लिखा हुआ है ए। जो नॉर्मल डाई आती है उसमें क्या लिखा रहता है? 1 2 3 4 5 6। लेकिन इस डाई में ऐसा नहीं लिखा हुआ है। जो इस बच्चे के पास डाई है उसमें 1 2 3 4 5 6 नहीं लिखा हुआ है, बल्कि क्या लिखा हुआ है? A B C D E A. So confuse नहीं होना है हमें, ठीक है। अब आगे क्या बोला है क्वेश्चन में? The die is thrown once. तो बोला है डाई को थ्रो किया है एक बार सिर्फ। और आगे क्या बोला है? What is the probability of getting A and D. अब देखो हमसे Probability पूछी गई है दो इवेंट्स की, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, इन दोनों पार्ट्स को वन बाय वन करके सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ फर्स्ट पार्ट लिख देती हूँ मैं। फर्स्ट हमें Probability निकालनी है किसकी? ए की। अब देखो फॉर्मूला आप सभी को पता है, number of favourable outcomes upon total outcomes. So यहाँ मैंने Probability का फॉर्मूला लिख दिया है, ठीक है। अब देखो न्यूमरेटर में हमसे पूछा गया है number of favourable outcomes. Favourable outcomes कौन सा होता है? जो हमें इवेंट की Probability निकालनी होती है, जो कि है हमारा ए, ठीक है। तो ए कितनी बार आया है? तो देखो हमारे पास सिक्स फेसेस हैं, 1 2 3 4 5 6। अब इनमें से ए कितने हैं? सो देखो टोटल हमारे पास कितने फेसेस हैं ए के, एक ये है, एक ये है, यानी कि टोटल टू फेसेस है हमारे पास ए के, ठीक है। अब देखो हम न्यूमरेटर में लिख देंगे टू। अब देखो डिनोमिनेटर में हमसे पूछा गया है टोटल आउटकम्स। टोटल आउटकम्स यानी कि टोटल फेसेस। तो हमारे पास कितने फेसेस हैं? क्वेश्चन में साफ बोला गया है हमारे पास सिक्स फेसेस है, तो हम डिनोमिनेटर में लिख देंगे सिक्स। अब देखो काटा पीटी करेंगे, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो ये आ गया वन अपॉन थ्री। सो देखो Probability ए फेस आने की कितनी आ गई है, वन अपॉन थ्री। तो ये था हमारा फर्स्ट पार्ट। अब हम बढ़ेंगे सेकेंड पार्ट की तरफ। तो मैं इसको रब कर देती हूँ। अब देखो हमें सेकेंड पार्ट की Probability निकालनी है, तो यहाँ लिख देंगे सेकेंड। अब देखो Probability निकालनी है हमें किसकी, डी की। तो फॉर्मूला आप सभी को पता है, number of favourable outcomes upon total outcomes, ठीक है। अब देखो हमें न्यूमरेटर में चाहिए फेवरेबल आउटकम्स। फेवरेबल आउटकम्स यानी कि डी फेस। अब क्वेश्चन में देखते हैं कितने फेसेस है डी के, एक ही है, सिर्फ यही है, तो कितने हुए वन, तो टोटल कितने हुए वन। सो न्यूमरेटर में आ जाएगा वन। अब डिनोमिनेटर में हमें चाहिए टोटल आउटकम्स। टोटल आउटकम्स कितने हैं, सिक्स, ठीक है। तो हम डिनोमिनेटर में लिख देंगे six. So probability D face आने की कितनी आ गई है, वन अपॉन सिक्स। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो, इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। Thanks for watching.